तो इस डेट एंड टाइम फंक्शन का हम एक और Example देखते हैं। हमने यहाँ पे एक DT picker control बनाया है। DT picker control यहाँ से बनाया जाता है। देखिए आप देखेंगे, पहले आप देखते थे कि यहाँ पर 21 कंट्रोल्स होते थे, लेकिन कुछ कंट्रोल्स आपको ये OLE के बाद से बढ़े हुए दिख रहे हैं। ये कंट्रोल्स को ऐड किया गया है। ऐड करने के लिए का जो प्रोसीजर होता है वो ये होता है, प्रोजेक्ट में जाना है, कंपोनेंट्स में जाना है और यहाँ पे बहुत सारे और कंट्रोल्स है। देखिए ये कंट्रोल का Example देख रहे हैं। यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ कॉमन कंट्रोल 2.6 और माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ कॉमन कंट्रोल 6.0। इसको दोनों को टिक करके अप्लाई करते ही यहाँ पर ये सब कंट्रोल्स ऐड हो जाते हैं। अब इन कंट्रोल्स यहाँ पर जैसे DT picker है, इससे मैं DT picker बना लेता हूँ। DT picker का काम होता है डेट और टाइम पिक करना, डेट और टाइम पिक करना। और जब मैं इसको रन करूंगा तो DT picker पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऐसा कंट्रोल कैलेंडर ओपन होता है। यहाँ से आप डेट, जैसे किसी को अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है और किसी को मंथ, इस अप्रैल के ऊपर क्लिक करेंगे, सितंबर 29 सितंबर, तो यहाँ पर सेट हो गया सितंबर 29 1998। तो ये जो मंथ पहले दिख रहा है MMDDYY format है, इसको हम चेंज भी कर सकते हैं। DT picker का जो सेटिंग होता है वो इस DT picker को सेलेक्ट किए और इसमें एक सेटिंग होती है फॉर्मेट। आप देखेंगे यहाँ पर इसमें लिखा है DTP short date, ऐसे ही आप लिख सकते हैं DTP long date और DTP custom. तो DTP custom जो है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, DTP custom में लेने पर कस्टम फॉर्मेट आप यहाँ पर दे सकते हैं DD-MM-YYYY। मैंने यहाँ पे कस्टम फॉर्मेट दिया है, DD फिर माइनस MM फिर और MM जो है वो कैपिटल देना है आपको, क्योंकि स्मॉल mm मिनट्स के लिए होता है। तो आप देखेंगे कि ये फॉर्मेट उसने ले लिया। अगर मैं डैश या माइनस को मिटा दूं, स्लैश कर दूं तो इस तरीके से आएगा, या फिर स्लैश को भी मैं चेंज कर सकता हूँ। ये आपका 4 अप्रैल 2020 आ रहा है। अब अगर मैं यहाँ पर ऐसा करता हूँ तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा कैलेंडर। इसको बोलते हैं DT picker. इससे आप जब डेट लेंगे, मुझे कोई डेट सेलेक्ट करनी है, यहाँ पर मैं लिया 2012, मैं डेट लिया दिसंबर 25 दिसंबर। तो आप ध्यान दीजिए 25 दिसंबर 2012 तो यहाँ पर जो मंथ है वो क्या है आपका दिसंबर, तो आउटपुट में आया दिसंबर। यहाँ पर इसने इस डेट में से मंथ को निकाला 12, और 12 को फिर 12 केसेस में फाइंड आउट करके उसने दिसंबर प्रिंट किया। इसका वर्किंग कुछ इस तरीके से हुआ है। मैं इसको इस तरीके से समझाता हूँ आपको। यहाँ पर एक कोड बना हुआ है और आप इस तरीके से समझ सकते हैं इसको कि इसकी वर्किंग कैसे हो रही है। ये आपका कोड है और इस कोड में आप देखेंगे कि ये जो मंथ है, ये 12 जो है वो इस मंथ dt picker की वैल्यू से मंथ को निकाला जा रहा है और वो m में जा रहा है। तो फिलहाल ये जो 12 है वो dt picker value का जो मंथ है वो 12 है, तो m में जो वैल्यू गई है उसमें गई होगी 12। तो ये जो m को सेलेक्ट केस में पास किया गया है, तो केस 1 2 3 सबको छोड़ के वो केस नंबर 12 को रन कर रहा है और केस नंबर 12 में लिखा है दिसंबर, इसलिए आउटपुट जो है वो आ रहा है दिसंबर। तो इस तरीके से यूज़र कोई भी डेट सेलेक्ट कर सकता है और इस फंक्शन को मैंने यूज़ किया मंथ निकालने के लिए। ऐसे ही मैं ईयर फंक्शन से ईयर निकाल सकता हूँ, डे फंक्शन से डे निकाल सकता हूँ। तो इस तरीके से इसका यूज़ किया जा सकता है। तो इस प्रोग्राम में मैंने सेलेक्ट केस का भी यूज़ किया है, साथ ही साथ मैंने मंथ नाम की लाइब्रेरी फंक्शन का भी यूज़ किया है। आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ग्रुप में भी आएगा ये। तो आज हम लोग देखें date and time library function. आज जो हमारा टॉपिक था वो था date and time library functions. इसको हम कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। क्लियर है? तो अभी डाउट सेशन चालू करेंगे।